तो आज हम dailykitchen में बनाएँगे दही मसाला bhindi. bhindi की सब्ज़ी आपने कई बार बनाई होगी, कई तरीके से बनाई होगी। एक बार आप ये दही मसाला bhindi बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनके तैयार होता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लेता है। तो चलिए हम इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने bhindi को ले लिया है। इसको तीन से चार बार धुल लेना है। उसके बाद किसी कॉटन कपड़े से पोंछ लें जिससे पानी ना रहे। तो कुछ इस तरह से जो बड़ी साइज़ की है उसको हमें तीन से चार भाग में कट कर लेना है। मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको काटना किस तरह से। पहले दोनों साइड को कट कर दें, उसके इसको मैंने तीन भाग में कट कर लिया है। तो ये देखिए जो छोटी साइज़ की है उसको दोनों साइड को काटना है। उसके बाद सिर्फ ऐसे ही इसको हमें छोड़ देना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटी थी। अब इससे हमें बीच में चीरा लगा लेना है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कुछ इस तरह से हमने इसे कर लिया है। तो सेम वही प्रोसेस आपको करते जाना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। ये bhindi की सब्ज़ी आपकी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी। तो सारा हमने इस तरह से काट लिया है। ये देखिए क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से इसको काट लेने के बाद अब हम दही मसाला बना लेंगे। तो इसके लिए हमें करना क्या है कि इसको हमें एक साइड में कर देना है और उसके बाद एक हम ले लेते हैं कटोरी। तो कटोरी ले लेने के बाद इसमें तीन से चार चम्मच हम दही डालेंगे। आप इस तरह से करेंगे ना तो आपकी दही फटेगी भी नहीं। बस इस तरह से हमने तीन से चार चम्मच इसमें दही ले लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टी इस्तेमाल ना करें। तो ये देखिए इस तरह से ले लेने के बाद थोड़ा सा इसको हम फेंट लेंगे। तो इसी टाइम में हम मसाले डालेंगे तो दही मसाला हमारा बनके तैयार हो जाएगा, जिससे सब्जी हमें बनाने में आसानी होगी। तो इस तरह से कर लेने के बाद अब इसमें हम मसाले डाल देते हैं। तो थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा इसमें भुना जीरा पाउडर, इन सारी चीज़ों को डाल के बढ़िया से हम मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से करने के बाद ना आपकी ये दही फटेगी भी नहीं। तो आप अगर दही को जब भी इस्तेमाल करें सब्जी में तो ऐसे करेंगे तो दही हमारी फटेगी भी नहीं और सब्जी बनाने में आसानी होगी। तो कुछ इस तरह से इसको बढ़िया से ऐसे हम मिला लेंगे। तो अब अच्छे से हमारी ये दही और मसाले बिल्कुल मिल चुके हैं। तो इसको एक साइड में कर देंगे। उसके बाद चलते हैं हम सब्जी बनाने के प्रोसेस पे। तो सब्जी बनाने के लिए हमने एक पैन ले लिया है। पैन में डाल देंगे दो चम्मच तेल। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तब इसमें हमें डाल देना है bhindi. bhindi को डाल के हमें तकरीबन 75% कुक कर लेना है। तो इसको हम रोस्ट करते जाएँगे तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और bhindi हमारी 75 से 80% कुक भी हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से इसको हम कर लेंगे और इसको ऐसे हमें चलाते जाना है। तो लगातार नहीं चलाना है, जो bhindi सॉफ्ट होती है वो टूट जाती है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ ये bhindi की सब्ज़ी आपकी बहुत ही जल्दी बन के तैयार होगी। अगर आप इस तरह से दही वाला मसाला बना के एक साइड में रख देंगे और उसके बाद कुछ bhindi को इस तरह से कट करके रखेंगे ना तो इसको आप फटाफट से पाँच मिनट में बना सकते हैं। अब इसको हमें ऐसे रोस्ट कर लेना है। ये देखिए bhindi का कलर चेंज हो गया है ना, तो इसको रोस्ट करने में हमें तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। फिर उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे एक बड़े चम्मच तेल। तो इस तरह से कर लेने के बाद इसमें हम तेल डालेंगे।
एक बड़ा चम्मच हमने तेल डाल दिया है। तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसमें जीरा डालेंगे। जीरा चटकने लगेगा तब इसमें हमें डाल देना है प्याज। एक बड़े साइज़ प्याज को हमने छोटे छोटे पीसेज में कट करके रखा है, इसको डाल देना है और उसके बाद इसको हमें अच्छे से मिला लेना है। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा भी पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये तकरीबन हमारा सिक्सटी परसेंट कुक हो जाए, प्याज का कलर भी चेंज हो जाएगा। और ये देखिए, ये हल्का सा पक भी जाए। इतना कर लेने के बाद अब इसमें हमें डाल देना है अदरक और लहसुन को हमने दरदरा कूट के डाल दिया है। ये हमारा बहुत ही बढ़िया सब्जी में टेस्ट लेके आएगा, तो इसको इस तरह से दरदरा कूट के डालें और उसके बाद इसको भी हमें पका लेना है। तो बस इस तरह से आप देख सकते हैं कलर प्याज का लहसुन का चेंज होने लगा है। इतना कर लेने के बाद दो मिर्ची हरी वाली ले लिया था मैंने, इसमें बीच से चीरा लगा लेंगे और इसमें डाल देंगे। इससे हमारी सब्ज़ी का टेस्ट भी अच्छा लगता है और हमारा सब्ज़ी देखने में भी बढ़िया लगेगा। तो बस इस तरह से डाल देंगे। उसके बाद कुछ मसाले डालेंगे। मसाला हमने दही में भी डाला है तो थोड़ा सा मसाला डालना है। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, सारी चीज़ों को डाल के बढ़िया से मिला लें। तो ये हमारे मसाले भी पक गए और ये हमारे जो प्याज और लहसुन थे ये भी पक चुके हैं। अब इसमें हमने एक टमाटर को कद्दूकस करके डाल देना है और उसके बाद इसको भी अच्छे से मिला लेना है। तो ये देखिए, ये सब्ज़ी आपकी फटाफट बन के तैयार हो जाएगी, खाने में स्वादिष्ट लगेगी, बनाने में आसान है। तो एक बार आप ये दही मसाला भिंडी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे हो या बड़े हर किसी को पसंद आने वाला है। जब हमारे मसाले तेल छोड़ने लगेंगे तब इसमें हमें डाल देना है ये दही मसाला। इसको अच्छे से हम इसमें डालेंगे और फटाफट मिक्स कर लेंगे। इस टाइम हमने गैस को स्लो रखा है। अगर आप दही में मसाला नहीं डाल के मिला रहे हैं तो आप गैस को बंद करके फिर दही को डाल के फटाफट मिक्स करें। इसको डालने के बाद हमें रुकना नहीं है, बस इसको फटाफट मिलाते रहना है। तो ये देखिए, जितना अच्छा आपको ये कलर देख के लग रहा होगा सब्जी उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। बस इसको अच्छे से मिला लेना है तकरीबन दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद जिस कटोरी में हमने दही को फेंट के रखा था बस उसी से थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद सारी चीज़ों को बढ़िया से मिला लेंगे। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी पसंद है तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल दें। तो इसको मैंने रोटी के हिसाब से बनाया है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं करना है। तो बस इस तरह से इसको मिलाएंगे। उसके बाद फ्राई किया हुआ भिंडी डाल देंगे और सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। भिंडी डाल के बढ़िया से मिला लेंगे। उसके बाद तकरीबन इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए पकने देना है, जिससे सारी सब्जियों में ये हमारे मसाले अच्छे से मिल जाएंगे। अब मैं आपको वो ट्रिक बताऊंगी जिससे आपकी ये सब्ज़ी और भी ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाएगी। तो पहले इसको आपको ढक देना है तीन से चार मिनट के लिए। इसको मैं चार मिनट के बाद खोल के दिखा रही हूँ। ये देखिए, सब्ज़ी आपकी बिल्कुल अच्छे से बन चुकी है। तो अब इसमें हमें डाल देना है नमक। नमक अभी तक मैंने नहीं डाला था, तो स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। आधा पैकेट इसमें हमने डाल दिया है मैगी मसाला। इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बन जाता है। तो इसमें मैंने पहले से ही मसाले डाल रखे हैं, इसलिए सिर्फ आधा पैकेट का मसाला इस्तेमाल करूँगी। इसको डाल देना है, बढ़िया से मिला लेना है। तो I hope आपको ये मेरी सिंपल सी भिंडी मसाला की सब्ज़ी पसंद आई होगी। वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक करिएगा। चैनल पर मेरे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये सुपर।
सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। इसको आप रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ खाएँ। आई होप आपको ये मेरी सिंपल सी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक करिएगा। चैनल पे मेरे न्यू हो तो सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एक बार इसको आप बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए।